है अब्रिवान तो आज हम इस दिये को पेंट करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने वाइट अक्रेलिक पेंट लिया हैं और उससे पहले मैं इस पूरे दिये को अच्छे से पेंट कर दोंगी इसे पेंट करने के लिए सबसे पहला मैं जो कलर यूज कर रही हूँ वो है डाप ब्लू कलर और डाप ब्लू कलर में मैंने थोड़ा सा गोल्डन एक्रालिक पेंट को मिक्स कर लिया है जिससे कि जो ब्लू कलर है वो थोड़ा सा गोल्डन टाइप में देखने लगे तो अब इस ही ब्लु कलर को मैं यूज करने वाले हूँ इसे ऊपर वाले ले ब्ले लेकर को पिइंट करने के लिए तो इस दिये के सबस्भर वाले ले लेयर में मैंने इस ब्लू कलरकर अच्छे से पेंट कर दिया है अब सेंद क्लर में यूज कर रही हूं. लाइ्ट यलो गोल्टन कलर तो यह कलर मेरे पास इफॉरूण पास अलेडि है अगर आपके पास इस टएफ का गोल्डन येलो कलर नहीं है तो आप येलो कलर में थोड़ा सा गोल्डन एकृरेलिक पेंट को मिक्स करके ये वाला कलर बना सकते हैं अब इस गोल्डन एक्रालिक पेंट से मैं अंदर के जितना भी पाट था उसे अच्छे से पेंट कर दूँगी फ्रेंड्स अगर आप भी मेरी तरह इसी टाइप की ब्यूटिफुल दिया डिजाइन सीखना चाहते हैं तो मैंन को देखने के बाद वह प्रेलिस जरूर चेक कीज़ेगा अब हम स्टार्ट करते हैं अपना डीटेलिंग वार्प तो डीटेलिंग के लिए मैं यूज कर रही हूं वाइट एक्रालिक पेंट और पतला बाला ब्रश सबसे पहले इसकी बाहर की आउक्लाइन थी उसे मैं हाइ पार की बॉर्डर को पेंट करने के बाद मैंने सुचा कि अंदर भी हमें कुछ डॉर्ट से इसमें डीटेलिंग एड करना चाहिए तो जहां पे मैंने बॉर्डर में पेंट किया है उसके अंदर साइड पे जो ट्राइंगल शेप दिख रहा है उसके सेंटर में मैं एक-एक पॉइंट रखते जा रही हूं तो देखिए पॉइंट रखने के बाद यह जो बुलू कर रहो कितने अच्छे से हाइलाइट हो रहा है यह देखिए फ्रेंड्स हमने इसे बहुत ही सिंपल तरीके से पेंट किया है लेकिन देखने में कितना सुन्द लग रहा है तो यह रह कर दो यह रहा है